अब देखे देश भर में एक तरफ रावण कुम्भकरण और मेघनात के पुत्रों को जलाया जा रहा है तो दूसरी तरफ गुरुग्राम में न्यू कॉलोनी में ऐसी यात्रा निकाली गई है जिसमें रावण रूपी शरीर में व्याप्त बिमारियों को देहन करने के लिए को जागरुक किया गया इस स्यात्रा में लोगों को स्वास्ति संबंदी जानकारी दी गई तो वहीं बकाइदा रावण कुम्भकरण और मेघनात के पुत्लों के साथ बीपी शुगर और अन्यकाई बिमारियां जो समस्त समाज में करीब असी प्रतीशत लोगों को है उनसे चुटकारा पाने के लिए जागरुक किया गया और इसी कड़ी में हमारे संबाद्दता वहां पहुंचे और वहां का जाइजा लिया आपको भी दिखाते हैं देश्वर में आज विशाय दस्मी की दूम है और देश्वर में अलागला कारियो करम का आयजवन किया गया आज के दिन भगवान चिरी राम ने रावन का वद किया था और देश्वर में अलागला कारियो करम किये गया और इस समय में में मौजूद हूं गुरूगराम के न पीता हनुमान की जाकी होती है साथ में तमाम जो राम दरवार में लोग मौजूद होते हैं उनकी जाकी होती है लेकिन आज गुरुग्राम में एक अनोकी है जो शोभाय आतरा निकाली जा रही है जिसमें की लोगों को बीमारियों के परती जागरू किया जा रहा हो चाहे बी प्रति लोगों को आज गुरूग्राम में जाग्रूप कर रहे हैं और इसी के चलते तमाम जो लोग हैं या मुझूद हैं लोगों को साथ ही साथ जिस तरीके से लगातार बीपी शूगर या फिर अन्य जो बिमारी हैं वो लोगों को हुरियार ऐसे में कहीना कि आप देख सकत क्या आज की शौबायात्रा का क्या विजन है देखे हमारी शौबायात्रा का सीधा सा मक्सद हमारे इस बोड में है कि राक्षश रावन को राक्षश रावन को श्री राम हजारों साल पहले मार चुके हैं आज हम जा जाके हर साल जो यह बास और पेपर में लिप्टे पुत उनका हमें कोई लाब नहीं है आज वास्ता में अगर काम करना है तो काम करना है अपने शरीर में बैठे बीमारी रूपी राक्षस होबे जो ब्लड प्रेशार शुगार सिर्दार्द मांसिक चिर्चलापन नीन नाना ये सब आज हमारे राक्षस हैं और आज राम जी सीता जी भगवान लक्षमान हनुमान जी ये संदेश देना चाहते हैं जनमानस को कि अब आपको ब्रहमास्त चलाने के वशक्ता नहीं है अब आपको बांड चलाने हैं अच्छे आहार के अच्छी जीवन खैली के अच्छे योगा अभ्यास के और आज बहुत बढ़िया बात यह है कि मैं चिक्सक होने के नाते लोगों को एक पुस्तक डिस्ट्रिबूट कर रहा हूं निशूल के 10,000 पुस्तक हम डिस्ट्रिबूट कर रहे हैं और उसमें 50 होम रेमिडीज वो हैं जो बिल्कुल टेस्टेट रेमिडीज हैं आपको पेड़ दर्द होता है आपको उल्टी हो दस्ट होते हैं तो आपको डॉक्टर के पास नहीं जाना अब आपको फुस्तक उठानी है उसके किचन रेमिडीज को पढ़ना अपने किचन की तरफ जाना है और यह 20 साल से वह नुस्कियां जो मैं इस्तमाल कर रहा हूं अगर इन नुस्कों का इस्तमाल क्या जाएगा इन सिंपल होम रेमिडीज का इस्तमाल क्या जाएगा तो 90% कंडिशन में यू आपको ना डॉक्टर के पास जाना पड़ेगा और ना ही विशायली केमिकल युक्त मैडिसिन खानी पड़ेंगी जब हम यह मैडिसिन खा रहे हैं जब हम गंदा खाना खा रहे हैं तो यह बीपी से पहले अकान अम्रत्य को प्राप्त हो रहे हैं तमाम यह बड़ी एक जो शोबह यात्रह वो निकाले जा रही है और साथ ही साथ इस तरीके से अब तमाम जो लोग हैं वो मैसेज कनवे किया जा रहा है साथ ही साथ एक निशूल्त उनको बुक भी सर्कुलेट की जा रही है कि जिससे कि वो घर बैठ कर अपने स्वास का ध्यान रख सकें जैदि उनको कोई तकलीफ है तो उस बुक्स के माध्यम से वो अपना इलाज कर सकें गुरूग नाम से कैमरामेन जगदीब के साथ संजहरा ठौर अंबाला की बराड़ा में विश्व का सबसे उचा रावन का पुतला जलाया जाएगा जिसकी उचाई 125 फीट है इस पुतले में इको फ्रेंडी पठाको और आतिश बाजी का इस्तमाल किया गया है जिसमें बिलकुल भी पॉलूशन नहीं होगा आपको बतादे इस पुतले को बनाने में डेड़ महीने का समय लगा है और इसे क्रेन और जेसे बी की मदद से खड़ा किया गया साथ ही ये भी वतादे कि इसको बनाने में दस लाक रुपई की लागत लगी है ये इसकी जो उचाई एक सो पचीस फीट है और जो इसकी जहां तक खासित का सवाल है इसमें एको फ्रेंडली क्रेकर्ज का इस्तेमाल किया गया है और रिमोट कंट्रोल के दोरा इसका देहन किया जाएगा इसमें डेड़ महीने का टाइम लगा है और बीस आदमियों की टी इस पर बनाने में इसका खरचा है